नमस्कार, जय हिंद साथियों। देश की राजधानी दिल्ली में जो महासम्मेलन हुआ था, वहाँ हमारी नजरें थी कि army exam या एयरफोर्स इनरोलमेंट या रिजल्ट को लेके कोई अपडेट आ जाए, लेकिन कहीं ना कहीं इन भर्तियों में जो देरी की जो वजह है वो यहाँ से जरूर सामने आ गई। जी हाँ, मैंने पिछले वीडियोज में आपके सामने तकनीकी है टूर ऑफ ड्यूटी का उल्लेख किया था, लेकिन इस मीटिंग की जो आपको पता है ब्रीफिंग के माध्यम से जो इनकी पूरी जानकारी सामने आई, वहां सबसे इंपॉर्टेंट नाम आता है थियेटर कमांड। जी हाँ, थियेटर कमांड सबसे इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है भारत में तमाम सेना रैली भर्तियों के डिले को लेके। ये मेरा ही नहीं बल्कि कई रिपोर्ट्स का दावा है और ये एक इंपॉर्टेंट रोल इसलिए निभा रहा है क्योंकि 70 साल के सैन्य इतिहास में, जी हाँ, भारत के 70 साल के सैन्य इतिहास में बड़ा मिलिट्री चेंजेबल होने जा रहा है, जो क्या है वो है थियेटर कमांड। इस स्ट्रक्चर का पूरी रूपरेखा क्या है मैं इस वीडियो के माध्यम से साझा करूंगा और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट उपयोगी है क्योंकि इससे कई सारे क्वेश्चन बनेंगे जो आपके आगामी एग्जाम में देखे जा सकते हैं। साथ साथ आपकी रैली भर्तियों के बारे में जो जो नई ताज़ा अपडेट है वो इस वीडियो से आपको मिल जाएगी। साथियों, सबसे पहले बात करते हैं कि देश में ये थियेटर कमांड का प्रणेता कौन था। विपिन रावत ने परिकल्पना की थी। 2020 में उन्होंने एक बयान दिया था। उन्होंने कहा कि 2022 में हम पांच थियेटर कमांड की देश में रूपरेखा तैयार कर लेंगे। जी हां, पांच थियेटर कमांड, इनमें से एक थियेटर कमांड आपको पता होना चाहिए। इस बात को थोड़ा सा नोट कीजिएगा कि अभी प्रेजेंट टाइम में उसकी फाइनल रिपोर्ट तैयार हो रही है। देश की राजधानी दिल्ली से 15 अगस्त 2022 को इसका ऐलान भी हो सकता है। नेवी की मेरीटाइम थियेटर कमांड की घोषणा होने वाली है और नेवी इसको लेके एक पहले मुंबई में उनकी एक बड़ी मीटिंग कंडक्ट हुई थी और उस मीटिंग के पश्चात अगर बात करें नेवी की तो नेवी अब अंतिम रूपरेखा देने के ऊपर जोर दे रही है और अप्रैल माह के अंत में रक्षा मंत्रालय को जो नेवी है वो एक मीटिंग करके और अंतिम फाइल, अंतिम ब्यौरा भेज देगी। ये बात थियेटर कमांड से जुड़ी हुई है और सैन्य प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर चल रहा है। अब बता देते हैं कि कमांड क्या है। मुझे पता है कि आपको कई कई बार ये चीज़ें थोड़ी सी, आपको पता है ये शब्द काफ़ी भारी लगते हैं, लेकिन <clears throat> आपके army exam से रिलेटिव ये बहुत इंपॉर्टेंट, आप जो ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि सबसे पहले सेक्शन होता है सेना में, उसके सेक्शन के बाद उसमें सेक्शन के बाद बनता है प्लाटून, प्लाटून के बाद आपको पता है बटालियन, रेजिमेंट। आपको पता है आप इससे जब भी अगर आपको वर्दी मिलती है तो इससे आपका सीधा जुड़ाव होता है। उसके पश्चात प्लाटून से ऊपर बनती है ब्रिगेड और ब्रिगेड के ऊपर बनती है डिवीजन, डिवीजन के ऊपर बनती है कॉर्प्स और कोर के पश्चात बनती है तुम्हारी कमांड। जी हाँ, अभी तक भारत में कमांड थी, और इस कमांड के ऊपर होता है आर्मी हेडक्वार्टर। आप समझ रहे हैं, ये तीनों सेनाओं का होता है, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, सब में सेम स्ट्रक्चर होता है। कमांड कितनी है कितनी नहीं है ये मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन सबसे ऊपर होती है कमांड। अब इस कमांड से ऊपर आएगी आपकी थियेटर कमांड। जी हाँ, इस कमांड से ऊपर आने वाली है थियेटर कमांड। और थियेटर कमांड का अगर आपको जरा सा भी रोल पता हो तो आपको समझना चाहिए कि तीनों सेनाओं का एक ही कमांडर होगा, जिसको हम बोल सकते हैं chief of defence staff, CDS। अब मैं आपको बता दूं कि प्रेजेंट टाइम में भारत में कितनी कमांड्स है। उन्नीस कमांड प्रेजेंट टाइम में भारत में कार्यरत है, जिसमें से एयरफोर्स बात करें आर्मी की तो सात कमांड आर्मी में है, सात एयरफोर्स में और तीन है वो नेवी में है। ये कुल मिला के हो गई आपके सत्रह कमांड। अब ये दो कमांड है वो होती है जॉइंट कमांड। जी हाँ, दो कमांड जिनको जॉइंट कमांड बोला जाता है, जो साथ में होती है तीनों सेनाओं की, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी। जी हाँ, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स की तीनों की सात कमांड होती है, जिसे बोलते हैं जॉइंट कमांड। अब ये जॉइंट कमांड और ये जो तुम्हारे थियेटर कमांड है, ये दोनों मिलते जुलते ही शब्द है, इसमें अंतर क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहां देख लीजिए, ये जो आप मानचित्र देख रहे हैं, इस नक्शे के माध्यम से तमाम भारत की आपको देखने को मिल रही है। देखिए, ये एयरफोर्स की वेस्टर्न कमांड है, न्यू दिल्ली के अंदर है। ये आप साउदर्न कमांड देख लीजिए, गांधीनगर गुजरात में है। ये आप ईस्टर्न कमांड देख लीजिए, आर्मी की कोलकाता में है। इसके साथ साथ आप सेंट्रल कमांड देख लीजिए, एयरफोर्स की इलाहाबाद में है। ये तमाम उन्नीस कमांड है भारत की, ठीक है। लेकिन यहाँ कमांड के बाद थियेटर कमांड क्यों जरूरत पड़ी, मैं आपको बताता हूं। देखिए, ये जो जगह देख रहे हैं ना, भारत पाकिस्तान बॉर्डर का ये जो हिस्सा है, जी हाँ, ये हिस्सा है। अगर इस हिस्से के ऊपर पाकिस्तान किसी भी प्रकार का अटैक करता है, किसी भी प्रकार का, तो इसको अभी तक कौन कवर कर रहा था, वो करती है आपकी वेस्टर्न कमांड। जी हाँ, ये चांदी मंदिर चंडीगढ़ में आती है, ठीक है, वेस्टर्न कमांड। लेकिन इसके विपरीत अगर जे एंड के का जो हिस्सा है, जो पंजाब के ऊपर का हिस्सा है, अगर इस एरिया में पाकिस्तान हमला करता है या किसी भी कंट्री यहाँ हमला करती है, तो अभी तक स्ट्रक्चर के आधार पे इसकी जिम्मेदारी ज्यादातर नॉर्दर्न कमांड जो आप देख रहे हैं वो ले रहा है, ठीक है। लेकिन थियेटर कमांड जब भी आएगी, थियेटर कमांड का मतलब ये हो गया कि एक कमांड के ऊपर काम करेंगे। जब थियेटर कमांड लॉन्च हो जाएगी, जब इसका काम शुरू हो जाएगा, तो अगर पूरी की पूरी ये जो सीमा है इसकी जिम्मेदारी एक कमांड में आ जाएगी। समझ रहे हो कि नॉर्दर्न कमांड और आपके वेस्टर्न कमांड, ये दोनों कमांड साथ में रहेगी और एक स्ट्रक्चर के माध्यम से एक कमांड के ऊपर काम करेगी। यहां दो अलग-अलग तरीके से काम करती है, लेकिन जब आपको पता है थियेटर कमांड जब यहां आएगी तो एक साथ काम होगा। ठीक वैसे ही हम नीचे आते हैं नक्शे में, तो आप देख रहे हैं एयरफोर्स की एक तो है साउदर्न नेवल कमांड, ये नेवी की कमांड है, ये है कोची में, और ये साउदर्न कमांड है, ये है एयरफोर्स की तिरुवनंतपुरम में।
एयरफोर्स और नेवी की यहाँ दो कमांड आपको दिखाई दे रही है। यहाँ से अगर मालदीव भारत पे हमला करता है, देखिए रक्षा का मामला है तो ये हमले की जो बातें हैं ये हमेशा आपको पता है सामने रखी जाती है। लाइक अगर कोई कंट्री समुद्री एरिया से भारत पे हमला करता है, मान लीजिए कि केरला पे हमला होता है, इसमें इतने दिन क्या होता है कि नेवी अलग तरीके से काम करती थी। हमला होता है तो नेवी अलग कमांड पे काम करती है, एयरफोर्स अलग कमांड पे काम करती है। मतलब नेवी के शिप्स अलग लेवल से, नेवी के ऊपर भी एयरफोर्स के शिप्स होते हैं वो अलग लेवल से होते हैं। ये थियेटर कमांड आने से इनकी भी एक अलग कमांड बनेगी और आपको पता है मेरीटाइम थियेटर कमांड बन रही है जो नेवी की पहली थियेटर कमांड, साथ साथ भारत के सैन्य प्रोजेक्ट, सैन्य जो मिलिट्री स्ट्रक्चर है उसमें बड़ा बदलाव ये थियेटर कमांड के माध्यम से होने जा रहा है। अब आपको बता देते हैं कि ये आप सोचेंगे कि सर ये आपको जॉइंट कमांड और थियेटर कमांड में फिर डिफरेंस क्या रहा, क्योंकि जॉइंट कमांड तो ऑलरेडी हमारे पास दो है और दोनों में आर्मी नेवी एयरफोर्स साथ में काम कर रही है, ऐसा नहीं है। देखिए जॉइंट कमांड होती है उसमें तीनों सेनाएं सिर्फ एक साथ होती है, एक साथ हर फील्ड में होती है। लेकिन तुम्हारा थियेटर कमांड है इसमें भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर काम करेगी। थोड़ा सा आपको बैक ले जाऊं, थियेटर कमांड भौगोलिक क्षेत्र का मतलब क्या है और जॉइंट कमांड तीनों सेनाएं एक साथ का मतलब क्या है। देखिए भौगोलिक क्षेत्र की अगर बात करें ना, तब ये तीनों सेनाएं एक साथ होती है। यहां भौगोलिक एरिया है समुद्री, यहां अगर किसी भी प्रकार का हमला होता है तो आर्मी की जरूरत नहीं मानी जाती है, यहां केवल नेवी और एयरफोर्स ये काम करेगी, ठीक है। थियेटर कमांड आएगा तो यहां क्या है कि सिस्टम बदल जाएगा, यहां दोनों सेनाएं एक साथ काम करेगी, एयरफोर्स और नेवी, ठीक है। अब यहां फर्क क्या है कि जो बंदा यहां पायलट जो है, जिसको पहाड़ी क्षेत्र में आपको पता है जो भारत के जितने भी एयरक्राफ्ट है उनको उड़ाने की जिनको यहाँ नॉलेज है, जहाँ इनको यहाँ ट्रेनिंग है, वो यहाँ इतने सक्षम नहीं होंगे प्रेजेंट स्ट्रक्चर के आधार पे। थियेटर कमांड बनेगी तो सीधा का सीधा ये बात साबित हो जाती है कि यहाँ एयर आर्मी और एयरफोर्स और नेवी तीनों सेनाएं एक साथ काम कर सकती है अगर जरूरत पड़ी तो। लेकिन यहाँ नेवी और एयरफोर्स की संयुक्त कमांड होगी जिसको थियेटर कमांड के नाम से जाना जाएगा। ये मैंने आपको जॉइंट कमांड को बताया कि जॉइंट कमांड प्रेजेंट टाइम में भी है और कई ऐसे युद्ध अभ्यास आपने देखे होंगे जब तीनों सेनाएं एक साथ इसका यूज करती है। अब आपको अंतिम तौर पे मैं बता दूं कि थियेटर कमांड मुख्य इसके बिंदु क्या है। इसके साथ साथ आपकी आर्मी की जो भर्तियां हैं उनके डिले का इसका जो रोल है थोड़ा बहुत वो भी आपको बता दूंगा। देखिए भारतीय थल सेना, भारतीय वायुसेना और भारतीय नौसेना, इन तीनों सेनाओं का एक अभी आपने राष्ट्रपति पढ़ा होगा, लेकिन यहां सीडीएस इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। जी हां, सीडीएस।
Chief of defence staff Kargil war के समय आपने सुना होगा कि आर्मी, नेवी, आर्मी और एयरफोर्स अलग तरीके से आई थी और कहीं ना कहीं अब जो उसकी समीक्षा की जाती है तो उसमें बताया जाता है कि भारत को उसमें जितना भी लॉस एक्स्ट्रा माना गया है वो कहीं ना कहीं एक कमांड ही थी उसको माना जाता है और वो ये थी कि किसी प्रकार का सटीक निर्देश, एक निर्देश नहीं था। एयरफोर्स अलग तरीके से काम कर रही थी, आर्मी अलग तरीके से कर रही थी और उसमें लेट लतीफी भी सामने आई थी। अब ये थियेटर कमांड बनने के बाद में एक सीडीएस ये सीधा निर्देश देगा, सभी इसके नीचे काम करेंगे। ये मिलिट्री का जो कमांडर होगा ना, कमांड का प्रमुख कमांडर होता है, ये मिलिट्री का कमांडर क्या है, एक कमांड देगा, एक निर्देश देगा, चाहे कोई युद्ध हो या किसी भी प्रकार का संकट हो, और तीनों सेनाएँ एक कमांड के नीचे काम करेगी। साथ साथ अब आपको ये बता दें, आपकी भर्तियों की लेट लतीफी का कारण ट्रेनिंग, इसके ऊपर लगातार विचार किया जा रहा है। तीनों सेनाओं की या दो दो सेनाओं की साथ ट्रेनिंग होगी और ये ट्रेनिंग डायरेक्ट इशारा करती है थियेटर कमांड की। इसके ऊपर विचार किया जा रहा है, इनपुट ऐसे मिले हैं। और किसी भी हमले पर एक साथ डिफेंस अटैक, ये बात मैंने पीछे आपको ग्राफिक्स के जरिए बताई थी कि अगर किसी भी प्रकार का हमला होता है तो तीनों सेनाएँ एक साथ काम करेगी, चाहे किसी भी कंट्री से हो या किसी भी प्रकार के फील्ड से हो। तो ये तमाम जानकारी थियेटर कमांड की मैंने आपके साथ साझा की है। और रैली भर्तियाँ हो, एयरफोर्स इनरोलमेंट हो, उसमें एक प्रमुख रोल है ये ट्रेनिंग शब्द भी निभा रहा है। कहा जा रहा है कि इनकी ट्रेनिंग साथ होगी। तो थियेटर कमांड का ये टॉपिक जो आपके एग्जाम के साथ साथ आपके भविष्य का जो आपका मिलिट्री प्लान है उसको भी एक अलग रूपरेखा प्रदान करता है। और कोशिश की ये तमाम जो बिंदु है इनको भी आप उतारिए, अपने स्मरण कीजिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। हर जगह से क्वेश्चन बन सकता है। आपको मान लीजिए पूछ, कोई भी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि भारतीय थल सेना में कितनी कमांड है, ये भी यहाँ से क्वेश्चन है। तो जो भी जानकारी आपके साथ साझा करते हैं पहले उसके ऊपर पूर्ण तरीके से विश्लेषण करते हैं, उसके पश्चात उसकी सही और सटीक जानकारी आप तक साझा करने का प्रयास करते हैं। ये जो तमाम जानकारी थी कमांड को, ये स्ट्रक्चर भी आप याद करने की कोशिश कीजिए। सेक्शन क्या है, प्लाटून क्या है, रेजिमेंटल क्या होता है, ब्रिगेड क्या होती है, डिवीजन क्या होती है, कॉर्प्स क्या होती है, इन्हें नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये आने वाले आपके आगामी एग्जाम में भी आप इनका सामना करना पड़ सकता है। अब जो साथी डिमोटिवेट हो रहे हैं लगातार, उनको ये कहना है कि लगातार मेहनत करते रहिए, आपका एग्जाम होगा और उम्मीद है कि जल्द होगा। बाकी एग्जाम करवाने वाले हम नहीं हैं, हम केवल एक जरिया है, आपकी हर एक एंगल से हमने मदद की है। जमीन, जमीनी हकीकत अगर आप बात करेंगे, आपके आंदोलन की बात हो, आपकी आवाज़ को ऊपर तक पहुंचाना हो, चाहे सैन्य मामलों के जानकार हैं उनके साथ साझा करना हो, या आपके से, सांसद है, तमाम जगह हमने कोशिश की है और आपके स्नेह और आशीर्वाद के आधार पे फिर आपको बता दें कि हमेशा करते रहेंगे। साथ ही उस वीडियो से रिलेटिव किसी भी प्रकार के सुझाव हो हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर अवगत करवाते जाना और जय हिंद कमेंट सेक्शन में जरूर लिखते जाना, क्योंकि आपका जय हिंद हमें एक अलग ही मजबूती प्रदान करता है और एक अलग ही हौसला अफजाई करने जैसा काम करता है। इस वीडियो से रिलेटिव किसी भी प्रकार के सुझाव का मुझे इंतजार रहेगा। आप देख रहे थे ad army point, अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाजत। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। मिलेंगे एक और ताज़ा सटीक और विश्लेषण वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।